हेलो स्टूडेंट्स, आज हम पढ़ेंगे NCERT कक्षा 7 विज्ञान का दूसरा अध्याय प्राणियों में पोषण। आपने अध्याय एक में पढ़ा कि पादप पौधे अपना भोजन प्रकाश संश्लेषण द्वारा स्वयं बना सकते हैं, परंतु प्राणी मतलब जंतु ऐसा नहीं कर सकते। प्राणी अपना भोजन प्रत्यक्ष अथवा परोक्ष रूप से पौधों से प्राप्त करते हैं। कुछ प्राणी सीधे ही पौधों का भक्षण करते हैं, जबकि कई अन्य उन जंतुओं को अपना आहार बनाते हैं जो पौधों को खाते हैं। कुछ जंतु पौधों एवं जंतु दोनों को खाते हैं। याद रखिए कि मानव सहित सभी जीवों को वृद्धि करने, शरीर को स्वस्थ एवं गतिशील बनाए रखने के लिए खाद्य पदार्थों की आवश्यकता होती है। प्राणियों के पोषण के पोषण में पोषक तत्वों की आवश्यकता आहार के अंतर्गत मतलब भोजन करने ग्रहण करने की विधि और शरीर में इनके उपयोग की विधि सन्निहित मतलब सम्मिलित होती है। आप कक्षा छः में पढ़ चुके हैं कि खाद्य मतलब भोजन के अनेक संघटक हैं, स्मरण कर उनके नाम लिखिए, मतलब कौन कौन से, जैसे प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट, वसा, जल, खनिज लवण आदि, है ना। कार्बोहाइड्रेट जैसे कुछ संघटक जटिल पदार्थ हैं। अनेक जंतु इन जटिल पदार्थों का उपयोग सीधे इसी रूप में नहीं कर सकते, अतः इन्हें सरल पदार्थों में बदलना आवश्यक है, जैसा कि निम्न आरेख द्वारा दिखाया गया है। जटिल खाद्य पदार्थों को सरल खाद्य पदार्थों में तोड़ना, जैसे देखो जटिल खाद्य पदार्थ की लंबी चैन है, इसको छोटे छोटे टुकड़ों में तोड़कर सरल पदार्थों में बांटा गया है। सरल पदार्थों में परिवर्तित होना या टूटना विखंडन कहलाता है तथा इस प्रक्रम को पाचन कहते हैं। खाद्य अंतर्ग्रहण की विभिन्न विधियाँ। भोजन के अंतर्ग्रहण की विधि विभिन्न जीवों में भिन्न भिन्न होती है। मधुमक्खी एवं मरमर पक्षी मतलब हमिंग बर्ड पौधों का मकरंद चूसते हैं। मानव एवं कुछ अन्य जंतुओं में शिशु माँ को माँ का दूध पीते हैं। अजगर जैसे सर्प वंश के प्राणी अपने शिकार को समूचा ही निगल जाते हैं। कुछ जलीय प्राणी अपने आसपास पानी में तैरते हुए खाद्य कणों को छान कर उनका भक्षण करते हैं। एक क्रियाकलाप करते हैं दो पॉइंट एक। सारणी दो पॉइंट एक में दिए गए जंतुओं के भोजन के प्रकार एवं पोषण प्राप्त करने की विधि कौन सी है? देखिए यहाँ पर घोंघा क्या करता है, घोंघा यहाँ पर आपको लिखना है किस प्रकार का आहार लेता है। ये जल में रहता है और जल की सतह पर रहने वाले खाद्य पदार्थों का का सेवन करता है। तो आहार की विधि कैसी है, यहाँ पर ये जो जल की जो सतह होती है, मतलब जो भी पत्थर या मिट्टी है, उसके ऊपर रहने वाले खाद्य कणों को ग्रहण करता है। चींटी, चींटी कैसे करती है, चींटी जो भी खाद्य पदार्थ होते हैं उनको उठाकर अपने वहाँ पर ले जाती है बिल में, और वहाँ पर उनका जो भोजन है उसको अपने मुंह में पचाती है और उसका रस लेती है। इस तरह से आप सभी जानवरों के बारे में लिख सकते हैं, जैसे छील कर खाते हैं कुछ, कुछ चबा कर काटते हैं, है ना, कुछ पकड़ते हैं, कुछ निगलते हैं, कुछ चूसते हैं, कुछ इस तरह से, है ना।
तो यहाँ पर देखो एक अद्भुत सत्य, स्टार फिश मतलब तारा मछली कैल्शियम कार्बोनेट के कठोर कवच वाले जंतुओं का आहार करती है। कवच खोलने के बाद यह अपने मुख से अपना आमाशय बाहर निकालती है तथा जंतु के कोमल भागों को खाती है। आमाशय वापस शरीर में चला जाता है तथा आहार धीरे धीरे पचता है। आप देखेंगे कि सारणी में नीचे लिखी गई खाद्य अंतर्ग्रहण की विधियां उन विधियों का विवरण लिखने में सहायक है जिनमें जंतु भोजन का अंतर्ग्रहण करते हैं। मानव में पाचन, हम अपने भोजन अप, हम अपने मुख द्वारा भोजन का अंतर्ग्रहण करते हैं, इसे पचाते हैं तथा फिर इसका उपयोग करते हैं। आहार का बिना पचा भाग मल के रूप में निष्कासित किया जाता है। क्या आपने कभी यह जानने का प्रयास किया है कि शरीर के अंदर भोजन का क्या होता है? भोजन एक सतत नली से गुजरता है जो मुख गुहिका से प्रारंभ होकर गुदा तक जाती है। इस नली को विभिन्न भागों में बांट सकते हैं, जैसे मुख गुहिका, ग्रास नली या ग्रसिका, आमाशय, क्षुद्रांत्र मतलब छोटी आंत, बृहदांत्र मतलब बड़ी आंत जो मलाशय से जुड़ी होती है, तथा छठा है मलद्वार अथवा गुदा। क्या यह बहुत लंबा मार्ग नहीं है? ये सभी भाग मिलकर आहार नाल मतलब पाचन नली का निर्माण करते हैं। जैसे जैसे भोजन विभिन्न भागों से गुजरता है उसके विभिन्न घटकों का पाचन भी क्रमिक रूप से होता जाता है। आमाशय की आंतरिक भित्ति, क्षुद्रांत्र एवं आहार नाल से संबद्ध विभिन्न ग्रंथियां जैसे लाल ग्रंथि, यकृत, अग्नाशय पाचक रस स्रावित करती हैं। पाचक रस जटिल पदार्थों को उनके सरल रूप में बदल देते हैं। आहार नाल एवं संबद्ध ग्रंथियां मिलकर पाचन तंत्र का निर्माण करती हैं। तो यहाँ पर आपको पाचन तंत्र का चित्र दिखाई दे रहा होगा। आपको पाचन तंत्र मुख से शुरू होता है और ये बृहदांत्र तक जाता है, ठीक है। तो इसे गौर से देखिए। आइए अब हम जानें कि आहार नाल के विभिन्न भागों के भोजन का क्या होता है। मुख एवं मुख गुहिका, भोजन का अंतर्ग्रहण मुख द्वारा होता है। आहार को शरीर के अंदर लेने की प्रक्रिया अंतर्ग्रहण कहलाती है। बूझो चित्र 2.2 में दिखाई गई अत्यधिक कुंडलित क्षुद्रांत्र को देखकर आश्चर्यचकित है। वह इसकी लंबाई जानना चाहता है। क्या आप इसका अनुमान लगा सकते हैं? प्रश्न संख्या 17 में इसका इसकी सन्निकट लंबाई दी गई है। कल्पना कीजिए कि इतनी लंबाई हमारे संरचना हमारे शरीर में छोटे से हिस्से में कैसे समाई हुई है। हम दांतों की सहायता से भोजन पचा चबाते हैं तथा यांत्रिक विधि द्वारा उसे छोटे छोटे टुकड़ों में पीस डालते हैं। प्रत्येक दांत मसूड़ों के बीच अलग अलग गर्ती का मतलब सॉकेट में धंसा हुआ होता है। हमारे दांतों की आकृति भिन्न भिन्न है तथा उनके कार्य भी भिन्न भिन्न है। इनके अनुसार इन्हें अलग अलग नाम दिए गए हैं।
क्रियाकलाप दो पॉइंट दो, अपने हाथ धोइए, दर्पण में देखते हुए अपने दांतों की गणना कीजिए, अपनी तर्जनी से दांतों की दांतों को छूकर महसूस कीजिए। आपके मुख में कितने प्रकार के दांत हैं? एक सेब अथवा रोटी का टुकड़ा लेकर उसे काटिए। आप उसे काटने मतलब काटने एवं दंशन के लिए किन दांतों का उपयोग करते हैं? कौन से दांत खाद्य पदार्थों को चीरने मतलब वेदन और फाड़ने के काम में आते हैं? इन दांतों को पहचानिए जो चबाने एवं पीसने के काम में आते हैं। अपने प्रेक्षण सारणी दो पॉइंट दो में लिखिए। ये जो सारणी दिख रही है आपको, इसमें लिखना है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए ये दांत हैं आपके, चार प्रकार के दांत हैं। चवर्णक मतलब बड़ी दांत, अग्र चवर्णक आगे की जो छोटी दांत है, रदनक जो कीले टाइप के दांत होते हैं, और कृंतक आगे काटने वाले दांत होते हैं, ठीक है। हमारे मुख में लाल ग्रंथि होती है जो लाला रस मतलब लार, लार ग्रंथि होती है जो लाला रस, जिसको हम लार ग्रंथि बोलते हैं, लार स्रावित करती है। क्या आप जानते हैं कि लाला रस का भोजन पर क्या प्रभाव पड़ता है? आइए इसका पता लगाएं। तो यहाँ पर आप दांतों की संख्या गिनकर आपको लिखनी है इसमें सारणी में। तो दूध के दांत और स्थायी दांत, इनमें क्या अंतर होता है इसको जानिए। क्या आपको याद है कुछ वर्ष पूर्व आपके दांत गिरने लगे थे? मतलब जब आप सात साल की उम्र में थे आपके दांत टूट गए थे और नए दांत आने लगे थे। हमारे दांतों का प्रथम सेट शैशव काल में निकलता है तथा लगभग आठ वर्ष की आयु तक ये सभी दांत गिर जाते हैं। इन्हें दूध के दांत कहते हैं। इन दांतों के स्थान पर दूसरे दांत निकलते हैं जिन्हें स्थायी दांत कहते हैं। सामान्य स्वस्थ व्यक्ति के स्थायी दांत पूरे जीवन भर बने रहते हैं, तथापि वृद्धावस्था में ये प्राय गिरने लगते हैं। क्रियाकलाप दो पॉइंट तीन, दो परखनली लीजिए, उन्हें ए और बी चिन्हित कीजिए। परखनली ए में एक चम्मच उबले चावल डालिए। एक चम्मच उबले चावल मुख में लेकर तीन से पाँच मिनट तक चबाइए और उन्हें दूसरी परखनली बी में लीजिए। दोनों परखनलियों में तीन चार एम एल जल डालिए। अब दोनों परखनलियों में आयोडीन विलयन की दो तीन बूंदें डालिए तथा उनका परीक्षण कीजिए। आप परखनली ए तथा बी में क्या अंतर देखते हैं? परखनली के रंग में परिवर्तन क्यों आता है? दोनों परिणामों की चर्चा अपने मित्रों एवं अध्यापक से कीजिए। लाल रस चावल के मंड को शर्करा में बदल देता है। जीभ एक मांसल पेशी अंग है जो पीछे की ओर से मुख गुहिका के अधर तल से जुड़ी होती है। इसका अग्रभाग स्वतंत्र होता है और किसी भी दिशा में मुड़ सकता है। क्या आपको जीभ के कार्य ज्ञात हैं? हम बोलने के लिए जीभ का उपयोग करते हैं। इसके अतिरिक्त यह भोजन में लार को मिलाने का कार्य करती है तथा निगलने में भी सहायता करती है। जीभ द्वारा ही हमें स्वाद का पता चलता है। जीभ पर स्वाद कलिकाएँ होती है जिनकी सहायता से हमें विभिन्न प्रकार के स्वाद का पता चलता है। क्रियाकलाप दो पॉइंट चार द्वारा हम स्वाद कलिकाओं की स्थिति का पता लगा सकते हैं। उससे पहले एक छोटा सा ये दांतों के बारे में लिखा हुआ है, है ना, इनके बारे में पढ़ते हैं। मिठाइयाँ और दांत क्षय, कि दांतों में जो कीड़ा लगता है वो क्यों लगता है, इसके बारे में पढ़ते हैं। सामान्यतः हमारे दांत मुख में जीवाणु पाए जाते हैं, परंतु उनमें, उनसे हमें कोई हानि नहीं होती। फिर भी खाने के पश्चात यदि हम दांत एवं मुख साफ न करें तो मुख में अनेक हानिकारक जीवाणु वास करके वृद्धि करने लगते हैं। ये जीवाणु दांतों के बीच फंसे भोजन की शर्करा का विघटन कर अम्ल निर्मोचित करते हैं। यह जानने के लिए कि अम्ल क्या है, अध्याय पाँच देखिए। यह अम्ल धीरे धीरे दांत को क्षति पहुंचाते हैं, इसे दंत क्षय कहते हैं। यदि समय रहते इसका उपचार न किया जाए तो दांतों में ऐसे पीड़ा होने लगती है तथा चरम अवस्था में टूट कर गिर जा, दांत चरम अवस्था में टूट कर गिर जाते हैं। चॉकलेट, ठंडे पेय और चीनी युक्त मिठाइयाँ व अन्य पदार्थ दंत क्षय के मुख्य रूप से उत्तरदायी होते हैं। अतः प्रत्येक व्यक्ति को प्रतिदिन कम से कम दो बार ब्रश अथवा दातून करनी चाहिए तथा कुछ भी खाने के तुरंत बाद कुल्ला करना चाहिए। मुख के अंदर गंदी उंगली अथवा बिना धुली वस्तु नहीं डालनी चाहिए। ठीक है, चलो अब क्रियाकलाप करते हैं दो पॉइंट तीन। निम्न पदार्थों के अलग अलग विलयन तैयार कीजिए। चीनी का विलयन, नमक का विलयन, नींबू का रस, नीम की पत्ती अथवा करेले का रस। अपने किसी मित्र की आंखों पर पट्टी बांधकर उसे अपनी जीभ बाहर निकालकर सीधी रखने के लिए कहिए। चित्र दो पॉइंट छः में दिखाए गए जीभ के विभिन्न क्षेत्रों के ऊपर उपरोक्त में से किसी एक विलयन के नमूने की एक एक बूंद रखिए। विलयन रखने के लिए दांत कुरेदने की सीख का उपयोग करें। इस प्रक्रिया को अन्य विलयनों के साथ दोहराइए। प्रत्येक विलयन के लिए पृथक पृथक सीख का उपयोग कीजिए। अपने मित्र से पूछिए कि जीभ के किस क्षेत्र का क्षेत्र से उसे मीठे, नमकीन, खट्टे एवं कड़वे का कड़े स्वाद का अनुभव होता है। अब अपने प्रेक्षण रिकॉर्ड करें तथा चित्र दो पॉइंट छः में दिखाए गए प्रत्येक क्षेत्र में उस स्वाद का नाम लिखिए जिसका संवेदन मतलब अनुभव उसके द्वारा होता है। अन्य सहपाठियों के साथ इस क्रियाकलाप को दोहराइए। अब हम पढ़ते हैं भोजन नलिका के बारे में, मतलब ग्रसिका। निगला हुआ ग्रास नली अथवा ग्रसिका में जाता है। चित्र दो पॉइंट दो देखिए, ग्रसिका गले एवं वक्ष से होती हुई मतलब छाती से होती हुई जाती है। ग्रसिका की भित्ति के संकुचन से भोजन नीचे की ओर सरकता है। वास्तव में संपूर्ण आहार नाल संकुचित होती होती रहती है तथा यह गति भोजन को नीचे की ओर धकेलती रहती है। कभी-कभी हमारा आमाशय खाए हुए भोजन को स्वीकार नहीं करता, फलस्वरूप वमन द्वारा उसे बाहर निकाल दिया जाता है। ऐसी घटना याद कीजिए जब भोजन के बाद आपने वमन किया हो, मतलब उल्टी की हो, और उसके कारण के विषय के बारे में सोचिए। अपने अभिभावकों एवं अध्यापकों से इसके बारे में चर्चा कीजिए। तो इस तरह से भोजन अंदर जाता है और ये आमाशय में जाके इकट्ठा रहता है। पहली जानना चाहती है कि वमन के समय भोजन विपरीत दिशा में किस प्रकार जाता है। तो यहाँ पर आपको एक छोटा सा वीडियो दिख रहा है कि किस प्रकार से उल्टी होती है।
आमाशय मोटी भित्ति वाली एक थैलीनुमा संरचना है। यह चपटा एवं जे की आकृति का होता है तथा आहार नाल का सबसे चौड़ा भाग है। यह एक और ग्रसिका मतलब ग्रास नली से खाद्य प्राप्त करता है तथा दूसरी ओर क्षुद्रांत्र में खुलता है। कभी कभी जब आप जल्दी जल्दी खाते हैं अथवा खाते समय बात करते हैं, आपको खांसी उठती है और हिचकी आती है अथवा घुटन का अनुभव होता है। यह खाद्य कणों के श्वास नली में प्रवेश करने के कारण होता है। श्वास नली ग्रसिका से आने वाली वायु को फेफड़ों तक ले जाती है। यह ग्रसिका के साथ साथ चलती है, परंतु ग्रसनी में वायु एवं भोजन मार्ग एक ही होते हैं। फिर भोजन को श्वास नली में प्रवेश करने से किस प्रकार रोका जाता है? भोजन निगलने के समय एक मांसल संरचना वाल्व का कार्य करती है जो श्वास नली को ढक लेती है तथा भोजन को ग्रसनी में भेज देता है। संयोगवश यदि भोजन के कारण भोजन के कण श्वास नली में प्रवेश कर जाते हैं तो हमें घुटन का अनुभव होता है तथा हिचकी आती है या खांसी उठती है। आमाशय का आंतरिक स्तर मतलब सतह श्लेष्मल, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल तथा पाचक रस स्रावित करता है। श्लेष्मल आमाशय के आंतरिक स्तर को सुरक्षा प्रदान करता है। अम्ल अनेक ऐसे जीवाणुओं को नष्ट करता है जो भोजन के साथ वहां पहुंच जाते हैं। साथ ही यह माध्यम को अम्लीय बनाता है जिससे पाचक रसों को क्रिया करने में सहायता मिलती है। पाचक रसों मतलब जठर रस प्रोटीन को सरल पदार्थों में विघटित कर देता है। क्षुद्रांत्र मतलब छोटी आंत लगभग साढ़े सात मीटर लंबी अत्यधिक कुंडलित नली है। यह यकृत एवं आमाशय से स्राव प्राप्त करती है। इसके अतिरिक्त इसकी भित्ति में भी कुछ रस स्रावित होते हैं। यकृत गहरे लाल भूरे रंग की ग्रंथि है जो उदर के ऊपरी भाग में वाहिनी मतलब दाहिनी मतलब दक्षिण ओर अवस्थित होती है। यह शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि है। यह पित्तरस स्रावित करती है जो एक थैली में संग्रहित होता रहता है। इसे पित्ताशय कहते हैं। पित्तरस वसा के पाचन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। अग्नाशय हल्के पीले रंग की बड़ी ग्रंथि है जो आमाशय के ठीक नीचे स्थित होती है। अग्नाशयिक रस कार्बोहाइड्रेट एवं प्रोटीन पर क्रिया करता है तथा उनको उनके सरल रूप में परिवर्तित कर देता है। आंशिक रूप से पचा भोजन अब क्षुद्रांत्र के निचले भाग में पहुंचता है जहां आंतरस पाचन क्रिया को पूर्ण कर देता है। कार्बोहाइड्रेट सरल शर्करा जैसे ग्लूकोज में परिवर्तित हो जाते हैं। वसा वसा अम्ल एवं ग्लिसरॉल में तथा प्रोटीन एमिनो अम्ल में परिवर्तित हो जाती है।
एक विलक्षण दुर्घटना द्वारा आमाशय की कार्य प्रणाली की खोज हुई। सन 1822 में एलेक्सिस सेंट मार्टिन नामक व्यक्ति गोली लगने के कारण बुरी तरह से घायल हुआ। गोली से वक्ष क्षतिग्रस्त हो गया तथा आमाशय में एक छिद्र हो गया। उसे विलियम ब्यूमोंट नामक अमेरिकी सैनिक चिकित्सक के पास ले जाया गया। चिकित्सक ने उसकी जान तो बचा ली, परंतु वह आमाशय का छिद्र भली भांति बंद न कर सका तथा उसने छिद्र को पट्टी से ढक दिया। ब्यूमोंट को छिद्र में से आमाशय के अंदर झांकने का दुर्लभ अवसर प्राप्त हुआ। उसने कुछ रोचक प्रेक्षण किए। ब्यूमोंट ने देखा कि आमाशय भोजन का मंथन कर रहा था। उसकी भित्ति से तरल स्रावित हो रहा था जो भोजन का भोजन को पचा सकता था। उसने यह भी देखा कि आमाशय क्षुद्रांत्र में तभी खुलता है जब आमाशय में भोजन का पाचन पूरा हो जाता है। क्षुद्रांत्र में अवशोषण कैसे अवशोषण होता है? पचा हुआ भोजन अवशोषित होकर क्षुद्रांत्र की भित्ति में स्थित रुधिर वाहिकाओं में चला जाता है। इस प्रक्रम को अवशोषण कहते हैं। क्षुद्रांत्र की आंतरिक भित्ति पर उंगली के मामले समान उभरी हुई संरचना होती है, जिन्हें दीर्घ रोम अथवा रसांकुर कहते हैं। क्या आप अनुमान लगा सकते हैं कि दीर्घ रोम की आंत्र से क्या आंत्र में क्या भूमिका है? दीर्घ रोम पचे हुए भोजन के अवशोषण हेतु तरल क्षेत्र बढ़ा देते हैं। प्रत्येक दीर्घ रोम में सूक्ष्म रुधिर वाहिकाओं का जाल फैला होता है। दीर्घ रोम की सतह से पचे हुए भोजन का अवशोषण होता है तथा यह रुधिर वाहिकाओं में चला जाता है। अवशोषित पदार्थों का स्थानांतरण रुधिर वाहिकाओं द्वारा शरीर के विभिन्न भागों तक होता है, जहां उनका उपयोग जटिल पदार्थों को बनाने में किया जाता है। इस प्रक्रम को स्वांगीकरण कहते हैं। कोशिकाओं में उपस्थित कोशिकाओं में उपस्थित ग्लूकोज का विघटन ऑक्सीजन की सहायता से कार्बन डाइऑक्साइड एवं जल में हो जाता है और ऊर्जा मुक्त होती है। भोजन का वह भाग जिसका पाचन नहीं हो पाता अथवा अवशोषण नहीं होता, बृहदांत्र में भेज दिया जाता है। अब बृहदांत्र मतलब बड़ी आंत। बृहदांत्र क्षुद्रांत्र का की अपेक्षा चौड़ी एवं छोटी होती है। यह लगभग डेढ़ मीटर लंबी होती है। इसका मुख्य कार्य जल एवं कुछ अन्य लवणों का अवशोषण करना है। बचा हुआ अपचित पदार्थ मलाशय में चला जाता है तथा अर्धठोस मल के रूप में रहता है। समय समय पर गुदा द्वारा यह मल बाहर निकाल दिया जाता है। इसे निष्कासन कहते हैं। घास खाने जन, वाले जंतुओं में पाचन। क्या आपने गाय, भैंस तथा घास खाने वाले शाकाहारी अन्य जंतुओं को देखा है? वे उस समय भी लगातार जुगाली करते रहते हैं जब वे खा न रहे हों। वास्तव में वे वे पहले घास को जल्दी जल्दी निगल कर आमाशय के एक भाग में भंडारित कर लेते हैं। यह भाग रूमेन मतलब प्रथम आमाशय कहलाता है। रूमिनेंट में आमाशय चार भागों में बढ़ जाता है। रूमेन में भोजन का आंशिक पाचन होता है जिसे जुगाल मतलब कड़ कहते हैं, परंतु बाद में जंतु उसको छोटे छोटे पिंडकों के रूप में पुनः मुख में लाता है और जिसे वह चबाता है। इस प्रक्रम को रोमंथन कहते हैं।
कभी कभी आपको जल रूपी पतले मल के रूप में बार बार निष्कासन की आवश्यकता होती है। इस स्थिति को दस्त कहते हैं। यह संक्रमण खाद्य विषाक्त अथवा अपच के कारण होता है। भारत में विशेषकर बच्चों में यह अति सामान्य स्थिति है। चरम अवस्था में यह घातक भी हो सकता है। इसका मुख्य कारण शरीर में जल एवं लवणों की अत्यधिक क्षति होना है। इसे सहजता से नहीं टालना चाहिए। चिकित्सक के पास जाने से पूर्व ही रोगी को उबालकर ठंडा किए हुए जल में एक चुटकी नमक एवं चीनी घोलकर पिलाना चाहिए। इसे जीवन रक्षक घोल अथवा ओ आर एस भी कहते हैं। मतलब इसे जुगाली करना कहते हैं और ऐसे जंतु रूमिनेंट अथवा रोमंथी कहलाते हैं। घास में सेलुलोज की प्रचुरता होती है, जो एक प्रकार का कार्बोहाइड्रेट है। किसी रूमिनेंट अथवा रोमंथी पशु, हिरण आदि के रूमेन में सेलुलोज का पाचन करने वाले जीवाणु पाए जाते हैं। बहुत से जंतु एवं मानव सेलुलोज का पाचन नहीं कर पाते। पहेली जानना चाहती है कि ये जंतु भोजन करते समय इसे भली भांति क्यों नहीं पचा पाते। बुधो जानना चाहता है कि मनुष्य मवेशियों की तरह सेलुलोज को क्यों नहीं पचा पा सकता। जानवरों जैसे घोड़ा, खरगोश आदि में क्षुद्रांत्र एवं बृहदांत्र के बीच एक थैलीनुमा बड़ी संरचना होती है जिसे अन्ननाल कहते हैं। भोजन के सेलुलोज का पाचन यहाँ पर कुछ जीवाणुओं द्वारा किया जाता है जो मनुष्य के आहारनाल में अनुपस्थित होते हैं। अब तक आपने कुछ जंतुओं के विषय में पढ़ा जिन्हें पाचन तंत्र जिनमें पाचन तंत्र पाया जाता है, परंतु ऐसे बहुत से सूक्ष्म प्राणी हैं जिनमें न तो मुख होता है और न ही पाचन तंत्र। फिर वे किस प्रकार भोजन का अंतर्ग्रहण करते हैं तथा उनका पाचन उसका पाचन करते हैं। खंड दो पॉइंट चार में आप भोजन ग्रहण करने की एक अन्य रोचक विधि का अध्ययन करेंगे। अमीबा में संभरण एवं पाचन। अमीबा जलाशयों में पाए जाने वाला एक कोशिकीय जीव है। अमीबा की कोशिका में एक कोशिका झिल्ली होती है। एक गोल सघन केंद्रक एवं कोशिका द्रव में बुलबुले के समान अनेक धमनियां होती हैं। अमीबा निरंतर अपनी आकृति एवं स्थिति बदलता रहता है। यह एक अथवा अधिक अंगुली के समान प्रवर्ध निकालता रहता है, जिन्हें पादाभ अर्थात क्रमिक पांव कहते हैं, जो उन्हें गति देना एवं भोजन पकड़ने में सहायता करता है। अमीबा कुछ सूक्ष्म जीवों का आहार करता है। जब इन्हें भोजन का आभास होता है तो यह खाद्य कणों के चारों ओर पादप विकसित करके उसे निगल लेता है। खाद्य पदार्थ उसकी खाद्य धानी में फंस जाते हैं। खाद्य धानी में ही पाचक रस स्रावित होते हैं। ये खाद्य पदार्थ पर क्रिया करके उन्हें सरल पदार्थों में बदल देते हैं। पचा हुआ खाद्य धीरे धीरे अवशोषित हो जाता है। अवशोषित पदार्थ अमीबा में वृद्धि, रखरखाव एवं गुणन के लिए उपयोग किए जाते हैं। बिना पचा हुआ अपशिष्ट खाद्य धानी द्वारा बाहर निकाल दिया जाता है। भोजन के पाचन का आधारभूत प्रक्रम सभी प्राणियों में समान है, जिसमें खाद्य पदार्थ सरल पदार्थों में परिवर्तित किए जाते हैं एवं ऊर्जा मुक्त होती है। अगले अध्याय में आप आंत्र द्वारा अवशोषित खाद्य पदार्थों का शरीर के अन्य भागों में स्थानांतरण के विषय में पढ़ेंगे।
ठीक है, तो ये आपका अध्याय था। आ, इसके जो सारांश वो आप देख लीजिए। जंतु पोषण में पोषक आवश्यकताएं, भोजन अंतर्ग्रहण की विधियां एवं शरीर में इनका उपयोग सम्मिलित है। आहार नाल तथा स्रावी ग्रंथियां संयुक्त रूप से मानव के पाचन तंत्र का निर्माण करती हैं। इसमें मुख्य गुहिका, ग्रसिका, आमाशय, क्षुद्रांत्र, बृहदांत्र जो मलाशय में समाप्त होती है, गुदा सम्मिलित है। पाचक रस स्रावित करने वाली मुख्य ग्रंथिकाएं हैं लाल मतलब लार ग्रंथि, यकृत, अग्नाशय, आमाशय की भित्ति एवं क्षुद्रांत्र की भित्ति भी पाचक रस स्रावित करती है। विभिन्न जीवों में भोजन ग्रहण करने की विधियां भी निम्न, जैसे पोषण एक जटिल प्रक्रम है जिसमें अंतर्ग्रहण, पाचन, अवशोषण, स्वांगीकरण, निष्कासन शामिल है। मण जैसे कार्बोहाइड्रेट का पाचन मुख में ही प्रारंभ हो जाता है। प्रोटीन का पाचन आमाशय में प्रारंभ होता है। यकृत द्वारा स्रावित पित्त अग्नाशय में अग्नाशयिक स्राव एवं क्षुद्रांत्र क्षुद्रांत्र भित्ति द्वारा स्रावित पाचक रस की क्रिया में भोजन के सभी घटकों का पाचन क्षुद्रांत्र में पूरा होता है। जल एवं कुछ लवण बृहदांत्र में अवशोषित होते हैं। अवशोषित पदार्थ शरीर के विभिन्न भागों को स्थानांतरित कर दिए जाते हैं। बिना पचे अपशिष्ट जिनका अवशोषण नहीं होता, मल के रूप में गुदा द्वारा शरीर के द्वारा बाहर निकाल दिए जाते हैं। तो बच्चों ये आपका अध्याय था, कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं। आप इसके प्रश्नोत्तर स्वयं कर सकते हैं। वैसे आपके जो प्रश्नोत्तर ज़्यादातर है वो सारांश में मिल जाएंगे। ठीक है, वीडियो को लाइक ज़रूर करें। धन्यवाद।